हम बात करें हेलोगीनेशन्स रियक्शन्स की धियान से देखेगा क्या है हेलोगीनेशन्स लिखे वेन ऐलकेन वेल ऐलकेन रियक्ट विद रियक्ट विद हेलोगन्स in ultraviolet Hμ rays and convert in alkyl halide alkyl halide and their derivatives used then it's called then it's called halogenation of reactions halogenation reactions halogenation of alkyl reactions आप कुछ भी लिख सकते हैं फिर समझते हैं यह हमारे पास LKN है CS3 CL2 हमने रखा CS3 CL हमें मिल गया और HCL हमार को देखने को मिल गया यह हेलोगनेशन रियक्शन है हमारी एक बार हेलोगनेशन हुआ है तो यह क्या किलाएगा मोनो हेलोजन डेरिवेट्यू हेलोजन डेरिवेट्यू क्या आगे भी पॉसिबल है हाँ अगर और ज्यादा CL2 है तो यह एक बार और हेलोगनेशन हो सकता है हम्यू जहां पर भी आजाएगा इसका मतलब रेडियेशन से सनलाइट है CH2 CL PLUS SCR हाँ बेटा अभी अपन लेंगे मेकनिस में मेकनिस करेंगे ना पर CH2 CL2 CL2 तो यह हमार पास CL3 PLUS SCR जैसे जैसे हम CL2 की कॉंटिटी बढ़ाते जाएगे हमारी रेक्शन नीचे जाती जाएगी CL2 की कॉंटिटी काम करते जाएगे रेक्शन उपपर जाती जाएगे CH2 CL2 और लिया हमने CL2 CH अब तो CCL4 ही आपको देखने को मिलेगा PLUS SCR यह मोनो डेरिवेटिव है यह डाइ डेरिवेटिव है डाइ हालोजन डेरिवेटिव हाँ हाँ देखी यह सारे जो कंपाउंड है यह पॉइजन भी और ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी हमारे लिए प्राब्लम क्रिएट कर रहा है बिल्कुल सही का आपने कि यह सब प्राब्लम वाले कंपाउंड है यह यह हमारे को CHCL3 ठीक है तो यह तो रहा हेलो जी नेशन का हमारा सिंपल सा अब बात आती है मेकेनिस मेकेनिस रियक्षन कहां से हमारे पास देखने को मिलेगी सची है तो यह bond cleavage होने के बाद हमारे पास यह हो गया एक तरह से इनीशियल स्टेट अगर आप यह सोचते हो कि कोई अलके इस तरह की है और यह बॉंड टू सी एस त्री डॉट बन जाएगा तो यह गलत है यहां से स्टार्ट होगी फ्रेडिकल हेलो जन बना सकते हैं डारेट अलकेन बीच में बांड नहीं टूटते हैं क्योंकि बांड एनरजी बहुत जाता है और इतने असाने से नहीं टूटेगा नहीं बनाएगा हां यह कैसे बनाएगा यह रहेगा इनीशियल स्टेप इनीशियल स्टेप तो मीडियम स्टेप्स क्या रहेंगी यह आपने क्या बनाया सीयल डॉट सीयल डॉट है और अगर आपके पास यहां पर सी एच फोर है तो यह एक एच निकाल देगा तो यहां सी एच थ्री डॉट प्लस एच यहां आपके पास डॉट बन सकता है तो यह possibility ऐसे है न कि ऐसे डारेक्ट तो एक free radical alkyl free radical बना सकता है लेकिन डारेक्ट आपके लिए यह चीज देखने को नहीं मिलेगी कि लिएर करें के लिए तो यहां अमारे पास दोनों ही possibility है हमारे को देखने को मिल रही है कि कैसे हम बात कर रहे हैं यहां है है लोजन के साथ यह लोजन पहले बने का बिलकुल पहले है बने का और वो एलकाइल फिर रेडिकल आपको बनाता हुआ देखाए देगा ठीक है और कोई डाउट चलिए तो यह तो हमारे पास रफ रेरिकल क्या और भी हमारे पास यह जो सीज दॉट बना है यह सील सील के साथ अटेच होगा और यह डॉट यह निकल जाएगा तो यह अब हमारे पास शीज दॉट यह वह है जो मीडियम स्टैपस है यह नि हम इनको बोल सकते हैं चेन प्रापोगेशन स्टैपस तो क्या बोलेंगे इसको चेन इनिशेटर लिख लीजिए इसको हम बोलेंगे चेन इनिशेटर स्टैपस और यह हमारे लिए हो जाएगा बीच वाले चेन क्या बोलेंगे हम प्राग्रेसिव या एफट चेन प्राग्रेसिव स्टैपस और क्या नाम दिया जा सकता है इसका हमारे लिए लिखें जल्दी छे चेन प्राग्रेटिव इस्टैपस भी हम बोल सकते हैं और लास्ट में हम जो बात करेंगे वह होगा चेन टर्मिनेटिंटिंग स्टैपस प्राग्रेसिव प्राग्रेसिव प्रापोगेटिव कुछ भी वर्ड यूज कर सकते हैं हम चेन टर्मिनेटिंटिंग स्टैपस में क्या होगा बचे वे फिर एडिकल कंटेनर में आपस में रियक्शन करेंगे और आपके पास क्या बन जाएगा और यह बन जाएगा बापी और यह सी एस्ट्री सिया यह आपको देखने को मिलेगा तो कुल मिला के आपको यह स्टैपस मेकनेज देखने को मिल रही है और इजी है अब आगे इसकी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या निकलके आएंगे यहां हम बात करते हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स इम्पोर्टेंट पॉइंट फर्स्ट रियक्टिविटी ओडर रियक्टिविटी ओडर क्या होगा रियक्टिविटी अगर हम बात करें सबसे ज्यादा एफ टू सीयल टू बियार टू आई टू जने के सिल इसमिल्टा होता है अरा इस अधारी एक्टिव एफ्टू सील फिर उसके बाद सील्टू फिर बीज़ फिर इक्टू आईटू एलकाहिप ऐलगाईल किसमें उल्टा होता है और ही सबसे ज्यादा रिएक्टू होता है ठीक है बिल्कुल ये हेलोजीनेशन है, हेलोजन की कंडिशन में रियक्शन हमेशा फ्टू जादा तेज़े से करेगा, क्योंकि F के साथ क्या रिज़न है, F खुद के साथ बहुत वीक बॉन बनाता है, लेकिन दूसरे के साथ बहुत ज्यादा है, तो खुद से तूट के सामने वाले अगर आप के पास CH4 है, और आपने CL2 को लिया है और एज मू अल्टा वाइलेट के साथ ये एक्सेस में है, तो आपको मेजर प्रोटक्ट क्या देखने को मिलेगा, मेजर आपको देखने को मिलेगा, CH3, CL, लेकिन अगर आपने CH4 ले रखाया और CL2 एक्सेस में है, तो आपको कोई मेजर नहीं मिल रहा है, आपको मिक्चर मिलेगा, मिक्चर ओफ CH3, CL, CH2, CL2, CH3, CL, नहीं, CH3, CL3, CCL4 का मिक्चर मिलेगा, ये सारे आपको देखने को मिलेगे, बनाये इनको, हम बात करते हैं, मोनो डेरिवेटिव, तो ये बहुत अच्छा एक्जाम्पल कर रहे हैं, ये इनको दोते हैं, ये इनको रहे हैं, मोनो डेरिवेट्यू मोनो डेरिवेट्यू ओफ हैलो जन्स अफ फोलोईंग कंपाउंड ओफ फोलोईंग कंपाउंड यह आपके पास एक्जाम्पल की फॉर्मेट में माल दीजी यह कोई और गेनिक कंपाउंड है इसमें हैलोजन लगाया और आपके पास अल्टावाइलेट है तो यहां पर क्या हो जाएगा मोनो डेरिवेट्यू मोनो हैलोजन डेरिवेट्यू और इसके नंबर कितने होंगे X types के हैं और यह X की value आपको बतानी है तो कुल मिलाके example one by one करते हैं सबसे पहला हम ले लेते हैं CH4 इसका तो एक ही जाएगा CH3 CL तो X की value यहाँ पर क्या आएगी? 1 दूसरा ले लेते हैं CH3 CH3 यहाँ CH3 CH2 CL X की value क्या आएगी यहाँ पर भी? 1 बोलो सही है तीस राय हमारे पास पर N पेंटे तो यहाँ हमारे पास दो तरके बनेंगे 1 CL यहाँ आजाएगा 1 CL यहाँ आजाएगा तो X की value यहाँ क्या आएगी? 2 समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत है? 4th example में फिर ले रहा हूँ N butane CL यहाँ आएगा CL यहाँ आ सकता है एक और हमारे पास बन रहा है यहाँ पर भी आ रहा है यह chiral है अब यह देखिए समझ में आ रहा है? यहाँ यह optically active बन रहा है इस जगह कोई डाउट? तो कितना बन जाएगा? एक, दो, तीन बलो बनेगा या नहीं बले? दो इसके हाँ तो तीन होगा है टोटल एक्स की वैल्यू क्या होगी है आप पर? 3 next हाँ अगर आपसे सिर्फ structure पूचा जाता तो इसका answer क्या होता? 2 आपसे पूचा total तो आपका अंसर जाएगा? 3 कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए 5 अब कितने बनेंगे? Mono derivative कितने बनेंगे? CL यहां आ सकता है CL यहां आ सकता है और यहां chirality भी नहीं है तो X की value क्या रहेगी यहां पर? 2 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 हमारे पास आ सकता है CL यहां आ सकता है CL यहां आ सकता है CL यहां आ सकता है बोलो आ सकता है न? बीच वाले में कारलेटी है तो ये सी एल ऐसे बना लो तो कितने हो जाएंगे X की वैलू कितने हो जाएंगी जाएंगे सिर्फ एक ही जगह कारलेटी है हो गया? किलियर? सेविंध एक और एक्जाम्पल ले रहे हैं अपन इसको इंपॉर्टेंट मार करेंगे CL यहां आ सकता है अब इसको इंपॉर्टेंट मार करके हम इस तरफ लिखेंगे बिल्कुल सही का आपने यह हमारे पास कंपाउंड है पाका तो देखेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं अब इसलिए आपको यह अजीब सा लग रहा होगा कि यह क्या कह रहा हूं करने जा रहे हम इस जगह दूसरा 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 और दूसरा और दूसरा क्या यह दोनो से में अलग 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 है अलग अलग है एच्छ काईरलिट यह वह अब देखो यह दोनों अलग अलग है यह वाला और दूसरा तो आप मुझे सिंपल सा बताओ कि यह एक दूसरे से अलग अलग है यह यहां सॉलिड वाला और यहां अलग मुझे तो अलग दिखाई दे रहा है मैं कैसे भी करूँ अगर मैं गुमाऊंगा तो ये भी तो गुमेंगे फ्लिप करते हैं तो हम केवल एक पार्ट को नहीं गुमाते हैं हम पूरे मॉलिकुल को गुमाते हैं मैं विर भी तो तो फिर ये जो सॉलिद ड में ये क्रोंगे अगर आप इसको गुमारी हो ना तो पता ये क्या हो जाएगा ये ड हो जाएगा ये सॉलिद हो जाएगा सचना और ये भी अपसमें चैंट जाएगा ये वाली चीज से तरह कि दोनों अलग अलग है मैं कह रहा हूं कि क्योंकि यह काइरलेटी है कि आप जैसे गुमाने के बोल रहा हूं कि जब भी चीज घुमेगी यह तो यह वाला सॉलिड डेश में चेंज हो जाएगा यह भी आपस में चेंज होंगे और आपको अभी भी नहीं लग आप फिशर बनाके देख लो फिशर अलग है इसका ठीक है जाओ तो बनाके देख लेना जब मैं कह रहा हूं तो सही हो गाई वेटा मैं गलत कहूंगा ही नहीं तो यानि आपको जब भी इस तरह का दिया एक सॉलि एक डैस्च बनागे आप देखोगे एक और बनेगा अब आपके लिए यहां से लगेगा तो कोई दिक्कत नहीं है क्यूंग क्योंकर यहां कायर लीटी नहीं है यहां लगने के साथ अगर कहीं लगने के साथ chirality आ रही है, तो फिर आपको देखना पड़ेगा, यहां लग रही है नहीं आ रही है, तो इसका मतलब कोई दिक्कत ही नहीं है, एक ही पोजिशन है, तो तीन बन गए है, अब आगे हैं, CL, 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 कितने बने इसके, 1, 2, 3, 4, 5, 6, X की वैल यहां के आएगी, 6, X की वैल्यू के आएगी है, यहां पर, 6, बस यही चीज़ देखनी थे आपको, तो कहीं कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, आपको, तो आपको क्या दिहान लगना है, कि इन केस अगर यहां सिया लग रहा है, तो यहां कारेलिटी आ रही है, इसका मतलब हमें यह सॉलिड और डैश बनाने ही पड़ेंगे, अलग अलग, और फिर बना के देखना पड़ेगा कि वो एक दूसरे के साथ आइडेंटिकल है या नहीं है, स्टीरियो के अच्छी जानकरी होनी चाहिए, उसके लिए आप स्टीरियो वाला लक्षा देख सकते हो, मेरा, ठीक है, ओके, आपको यादे मैंने टॉक्जलिक एसिट के आईसोमर्स बनाये थे, वो भी देख सकते ह हो, अब आगे, एक और एक्जामपल ले रहे हैं हम, अब बताइए, इसमें कितने होंगे, एक ही होगा, क्योंकि ये चारों है और कहीं पे भी काईरलिटी नहीं जन्रेट हो रही है, तो बताइए, इस जगा, एक्स की वैल्यू क्या होईगी, वान, के लिए हैं कंसर्प्स, तो यहां हमारे पास दीरे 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 हमारा नंबर आप प्रॉडर्स बढ़ते जा रहे हैं, एन हेक्जेन, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सबसे पहले CL यहां लगाओ, काईरलिटी आ रही है क्या, नहीं, CL, यहां लगाओ, CL, यहां लगाओ, काईरलिटी आ रही है, हाँ, क्या यह कंपाउंड, काईरल है, बिलकुल, तो यह आंसर जाएंगे, जाएंगे दोनो, CL, यह भी काईरल है, तो कितना हुआ, एक, दो, तीन, चार, पांच, चांसे तो आपका आ गया है, इस दाट के लिए, कोई दिक्कत नहीं है, अब दूसरे तराफ, इसको यहां ले जाओ, हम यहां तक लाए थे, CL, क्या यह, और यह, सेम है या नहीं है, है, यह इसके साथ सेम है, या इसके साथ सेम है, 1, 2, 3, 1, 2, 3, यह नीचे वाले के साथ सेम है, बिलकुल सही का, आप देख लो, यह चीज उस तरफ चल जाएगी, एक, दो, तीन, और एक, दो, तीन वाली उदर जाएगी, और यह सालिड वाला डैश में चेंज हो जाएगा, कुल मिला के, हाँ बिटा, पीछे की तरफ है, बस कुल मिला के, ऐसे समाझ लो, एक्चल में, आप इसको ऐसे करोगे, तो ज़्यादा सही रहेगा, चलिए, ठीक है, तो यह सेम है, कुल मिला के, अभी तो मैं यह माल लेता हूँ, किसी के भी साथ हो, अभी तो सेम है, किलियर है, तो यह हम नहीं लेंगे, और इसके बाद वाला भी किसी के साथ सेम होगा, और उसके बाद भी होगा, उसके बाद भी होगा, तो इसका अंसर क्या जाएगा, पाँच, एक्स की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पर, पाइब, कोई डाउट, शॉर, लॉक कर दे, हमने 9 एक्सामपल कर लिए, थोड़ा और करते हैं, मज़े को और बढ़ाते हैं, 10, और 1, 2, 3, 4, 5 को लेते हुए, 1, 2, 3, 4, 5, 6 थे, हमें 5 को लेते हुए, एक C3 यहाँ लगा दो, सरी, C3 यहाँ लगा दो, अब हम काउंट करना चाहते हैं, कितना अंसर आएगा, पाइब, पाइब, आपको एक्स बताने हैं, पाइब, आप बहुत इंटालिजेंट हैं, यह अपने माल लिया, तो यहाँ क्या है, CH2 CL, एक बार उपड़ लगाया, ठीक है, और, CH2 CL यहाँ लगाया, इसको समझाने के लिए, आपके लिए सबसे अच्छा तरीका होता है, और भी अच्छा मैं आपको बताना चाहूँगा, समझाने के लिए, आप इसको ऐसे समझाओ, यहाँ हाइडोजन ले लो, CH3, CH3, बोलो सही है न, अभी तक के लिए, अब समझाना शुरू करो, ज़्यादा अच्छा लगेगा कि एच यहाँ लगाओ, CH2, CL, और, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, बिलकुल है, तो यहाँ हमारे पास, CH2, CL, आपको जो चीज वहाँ नहीं समझ में आई थी, इस से आपको और ज़्याद अच्छे समझ में आईगे, अब साइए, क्या यह दोनों कंपॉंड से यह में आई अलग है, आलग है, मैं भी, मैं यही कह रहाँ, अलग है, तुम ही नहीं मान रहे हो, के लिए रहे है अब तो, दो हो गए, अब देखते जाओ, CS3, CS3, एच, इस एच की जग़र क्या लगा हो गए, CL, यह अब से अलग हो गया, यहाँ पर, CL को लगती है, यह उधर जाए, कोई फर्क नहीं पटा, क्यूंकि दो वैलेंसी सेम है, कितना intelligent हो गए ना मेरे साथ रहके, तो यहाँ अब CS3, साथ, H, CH3, CH3, CL, CL, क्या यह दोनों अलग अलग हैं? अब इस तरफ ले जाओ, दो यह आएंगे पक्का, CH3, CH3, CL, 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 कार्बन का ध्यान रगो, 6 हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, बिल्कुल सही है, और भी बनेंगे क्या, एक और है, CS3, CS3, CL, कहीं भी भी लगा दो, वह तो खेर, 2, CL, अब उपर भीजना है, या नीचे भीजना है, कारलेटी तो हैं नहीं, और कारलेटी नहीं है, में जो है, तो कितने अंसर हुए आपके टोटर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, X की वैल्यू क्या होगी? 8, या सोड़ो, के लिए रहे concept? अब आती है, 11th, cyclic compounds के बारे में बात करते हैं, शुरुआत करते हैं, cyclic के, हमने normal तो बहुत अच्छे से कर लिया, कितने कार्बन की लोग हैं आप, 3, सहीए, अब बताइए 3 के लिए, आपके लिए, mono-derivatives कितने होंगे, जल्दी बोलते जाएए, mono-halogen-derivatives, एक ही रहेगा, कितने अच्छी बात है, एक ही रहेगा, और, CL, क्या ये, chirality जनरेट हुई है, दोनों वैलेंसी सेम है, बिल्कुल सही है, अब बताइए, जित्ते भी इस तरह के हैं, भले, cyclopentane, butane, hexane, कुछ भी हो, एक ही रहेगा, एक्स की वैल्यू कितने होगी, mono-halogen-derivatives, आपका अंसर होगा, एक, अब थूड़ा सा ट्विस्ट करते हैं, आपको, ये दिया गया आपको, शुरुवात हो गई, mono-halogen-derivatives, CH2-CR, दूसरा, CH3-CR, क्या यहाँ पर कारेलिटी आई है, किसी भी वज़र से, ये कारेल है पहले तो ये देखो, नहीं है ना, कारेल नहीं है ना, बस खतम, आगे पीचे करने की ज़रुवत नहीं है, CH3-CR, ठीक है, ये दो वैलेंजी सेम है ना, इस कार्बन की, नहीं, ठीक है, पहले ये चीज समझ लो, CL है, कारेल आया है ये निया है, आ गया, ये कारेल है, अब तो आपके पास, बहुत अच्छे अच्छे एक्जामपल आ गए, CS3, उपर की तरफ है, CL, क्या ही है एक दूसरे के, इन में से कोई भी मेज़ो है क्या, नहीं, कातम बात, CS3, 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 क्या ये मेज़ो है क्या कोई भी, नहीं है, कोई मेज़ो नहीं है, तो इसका मतलब कोई कटेगा भी नहीं है, तो आपको आंसर कितना मिल रहा है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, लॉक कर लो, क्या सीखा अपने मुझसे, की पॉइंट, आप बनाते जाओ, अगर मेज़ो है, तो दो कंपॉंट देखने को मिलेंगे, और एक काटना होगा, तो ये एप्रोच लिखो, इसको लिखो, गुरु मंत्र, बाइस सुनील अखोटिया, तो सुनील, लखोटिया, ट्रिक, अप्रोच, क्या कहती है, इस की पॉइंट, पूरा नाम लिखना जरूरी है, सभी बच्चों को, क्या है, इन केस अफ साइकलिक, आपके लिए बहुत फायदा रहेगा, इन केस अफ साइकलिक, क्या आपको सुचना है आपर, इन केस अफ साइकलिक कंपाउंड, are applying halogens up and down one by one and find that Compound is meso or not, meso or not meso, पस दो ही चीज़ देखना है आपको. If it is meso, then obviously then its mirror will be generate. हमेशा दो में generate होगा फिर वो, बाद में होगा, उसी समय हो जाएगा, वो बात आलागे, then its mirror will be generate and both and one of them cross in simple words count only one and count only one product. from pair. एक काउंट करना, एक को छोड़ देना, clear है? Concepts बहुत easy है, कोई ज्यादा खास दिक्कत नहीं है, practice करोगे तो और अच्छे समझ में आ जाएगा. तो जब तक मेजो नहीं मिल रहा है, बिंदास count करते जाओ, क्योंकि वो अलग ही होगा. एक्जाम्पल बढ़ते जाएंगे, एक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या आएगी? एक, कौन से नंबर का एक्जाम्पल था हमारा? 12, 13, Monohalogen Derivatives, एक्स की वैल्यू किती आएगे बेटा, इस जगा? देखो, सिंपल सा लोजिक है, बनाना शुरू करते हैं अपन, CH2Cl, कोई भी माल लो, हैलोजन Derivative, कोई भी हैलोजन है, क्लोरीन, ब्रॉमिन, यहाँ लग गया, यह मैजो यह नहीं है, देखो, देखो, plane of symmetry है, खतम, आगे सोचो ही मातब, दूसरा, CS3, CS, क्या यह मैजो यह नहीं है, सोचना ही नहीं आगे, CS3, माल लिजे उपड़, CL, बोलो यहस, 3, CS3, CL, अलग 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 अंपाउंड है, आप केंगे सरी मैजो है, हाँ, अप्टिकल लेकिन, यह एक दूसरे के di-stereomers है, तो दोनों count हो जाएंगे, यानि कि एक दूसरे के कहूं से, GI भी है, तो यह rule जो मैंने लिखा आएगा, product from one pair, count one, समझना बात को, तो यह कहां नहीं लगेगा, GI में नहीं लगेगा, GI, GI में, यानि यहां एक और point बनके आएगा, above rule, not applicable, if pair is GI, अगर पेर GI है तो उपपर वाला रूल नहीं लगेगा, तो यह दोनों अलग-अलग compound है, है या नहीं है, यह measure है लेकिन GI है, कोई से भी isomers बन जाए, CS3, CL, CS3, CL, क्या यह बात सही है, कितने बन गए आपके, 8, आपने कितने बताया थे, 8 बताया थे, 8 बताया है, सही है, आया बात समझने है, अभी भी गानित बागी है, आप बोल सकते हो, कि सर हमें यह confusion है, आपने यह सामने लिया, पीछे लिया होता तो, बेटा देखो ध्यान से, एक सेकंड के लिए, तब भी उतना ही होता, तो वो compound में हमारे को पीछे लेने की जरुएत नहीं है, जब यह और यह आपको सेम दिखाई दे रहे हूं, क्या यह और यह अलग-अलग हैं क्या हो, आप यह बताओ पहले तो मुझे, नहीं है ना, तो खतम बात, तो गुमाने की जरुएत नहीं यह आप, क्योंकि यह और यह दोनों एक ही है, इसलिए आपका ऐसा हो रहा है, लॉक कर दें, ठीक है, हम बात करते हैं, बापिस Mono Chloro Product या Mono Chloro Derivatives, आपको यह दिया गया है, और यहां आपके पास है, इस तरह का कुछ दिया गया है, और Mono Chloro Derivative, या Product, कुछ भी हो सकता है, और आपको X है, और X की वेल्यू बतानी है, CL to Hμ, तो जल्दी से बताएं, कि आप कैसे बनाते हैं, आपके आंसर्स बहुत आसानी से निकलने चाहिए, CH to CL, CH3, एक, CH3, CH3, ध्यान से सुनना, कोई डाउट नहीं है, पक्का, मैं इसको पीछे भेज देता हूँ, और एक आगे ले लेता हूँ, फिलाल, आप इस सीच को ऐसे समझे, देखो, CH3, पीछे वाले हाइड्रेजन को क्लोरीन से रिप्लेस कर दिया, कर दिया ना, कोई दिक्कत किसी को, आगे, CS3, क्या फ्रेडिकल बनता है यहाँ पर, हाँ, फ्रेडिकल बनने के बाद उसे मालूम नहीं है, कि वो CS3 उपर है या नीचे, यह बाद दिमाग में अंदर तक बिठा के चलना, मालूम है क्या उसको, नहीं, तो इसका मतलब में इसको ऐसे भी बना सकता हूँ, क्योंकि यह रियक्शन बीच में जो इंटर्मीडियेट बनता है, वो डॉट बनता है, और डॉट प्लेइनर हो जाता है, और कोई भी फ्रेडिकल, भली वो ऐसा हो, A, B, C, D, लेकिन कोई भी एक चीज निकली, तो वो इस तरह से हो जाता है, B, C, D, और फ्रेडिकल प्लेइन में, उस वाले पार्ट में, एस पीटो हैब्राजेशन जन्रेट हो जाता है, इस वाले पार्ट में, अब वो चाहे तो पीछे नीचे से आए, ये वो चाहे तो उपर से आजाए, तो इसका मतलब आब वो खतम, उसका पीछे से आगे से देने का कोई मतलब नहीं रहा हमारे, आगई भासामें, लेकिन हाई ये है, कि फ्रेडिकल यहां बनना है, तो ये जरूर आगे रहेगा, ये पीछे नी हो जाएगा एक दम से उसी वाक्त, तो ये बात को धिहान में रखना हमारे लिए बहुत जरूर ही है, अब देखो, क्लियर है, अब शुरूरात बपिस करते हम, तो ये हमारे पास डैश सालिड हो गया, अब वापिस इसको हम क्या कर देनी, जहां से बुलाया था, वहीं वापिस भेज दिया, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, CH3, और यहां हमारे पास, CH2, CL, बनाते जाओ, CH3, CH3, CL, CH3, और इस तरह से आपके आंसर्स आएंगे, फ्री रेडिकल बनने के बाद, वो अब उपर नीचे नहीं होके प्लेन में आ गया, तो वो वो सॉलिड भी बन सकता है, वो डैश भी बन सकता है, हाँ कर सकते हैं, लेकिन दोनों को एक साथ नहीं कर सकते हैं, मैं आपको फिर बोला हूँ, आपका क्रेशन बहुत अच्छा है, कि यहां जैसे फ्री रेडिकल बनेगा, तभी तो CL अटेज होगा, और जब यह अटेज हो रहा है, तभी प्लेन में, उस प्लेन में, जबकि यह क्या है, आउट अफ दा प्लेन है, ठीक है, अब बात को समझे, अब आगे, CH3, CH3, यहां अटेज हो जाएगा, तो यहां क्या हो सकता है, CL उपर भी आ सकता है, तो इसलिए यहां पर बनाना ही, सबसे अच्छा एक्जाम्पल है, और CH3, CL, CS3, CS3, CL, CS3, CS3, CL, CS3, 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 CL, तो देखिए, आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं, कित्ते बन गए, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, अब बारा मैंने बना लिए, इन मेंसे कोई भी दो ऐसे हैं, इससे ज्यादा तो नहीं बनेंगे, हाँ, हाँ, अब देखते हैं हम, कि कोई इसमें मेजो तो नहीं बन रहा है, वो चेक करेंगे, कि क्या एक दो कट सकते हैं हमारे पास, देखिए, आप एक बार देखिए का बात, कि क्या ये, अपने आप में इंडियूजली मेजो है क्या नहीं है, अगर आपने यहां से काटा तो भी मेजो नहीं है, कहा है मेजो, बराबर कट रहा है कि ये, मेजो एक मॉलिकुल में देखा जाता है, दो मॉलिकुल में नहीं देखा जाता ठीक है इसको इसमें देखना है आपको कि क्या यह मेजो दिख रहा है नीचे अलग कट रहा है उपर अलग कट रहा है नहीं पक्का यह मेजो नहीं है हाँ अब आगे आता है कि कोई ऐसी चीज हो रही है जो हमारे पास रिपीट हो रही है तो देख लेते हैं इसमें से मुझे क कोई ऐसा मेजो दिखाई दे रहा है तो वह कोई सा भी नहीं है आप यहां से भी निकार सकते यहां से काटेंगे एक वैलेंसी यहां पर नहीं जाएगा दो है मुझे तो नहीं दिखाई दे रहा है आप एक पार और ध्यान दीजिए अगर मेजो होता ना तो फिर एक जैसे दो होते हमेशा और दो होते तो दोनों में से एक हम कार देते हैं यहां दो बनी मेजो आई नहीं रहा तो दो अब आपको फिर बोला हो मेजो होते हैं तो दो एक साथ दो जन्रेट होते हैं इन में कौन सा वाला यह यह में जो दिख रहा है एक बार और देखते हैं अपन प्लेन सोचते हैं कौन सा प्लेन ले रहे हो आप यहां से काटने की कोशिश कर रहे है हाँ ऐसे अचा दोनों कार्बन के बीच में बिलकुल हाँ एक मिनट आपकी बात में थोड़ा सा यह बना रहे हैं कि क्या हम इसको दोनों कार्बन के बीच में ले सकते हैं पैसे देखो यह दो हो एक दो ती विलक्म सेम जारा है अगर हम यहां इस पेशल्य इसको अलग तरह से डिजाइञ करें तो हमारे पास एक मिनट और अ हम लहारे पास आ रहा है यह बिलकुल मता अज़ा तो इसका में जोंब साओं गा यह भी बता दो बिर ये वाला मेजो होगा इसमें आपने ये काटा पूरा बिल्कुल सही जा रहे हो तो ये और ये मेजो है तो ये वाला क्रॉस हो गया बिल्कुल सही जा रहे हो आप एक मेजो निकल गया आपका फिर तो ये आपको देखना पड़ेगा कि ये आपका chaus हो चुका है क्या ये मेजो नहीं है आपके लिए CL नहीं है मेजो CL से भी नहीं काटेंगे मैजो नहीं है CLA, CH3 नहीं है बिल्कुल सही जा रहे हो आप और बाकी कहीं नहीं है एक बाद चेक तरें आप नहीं है तो इसका अंजर इसका अंजर क्या जाएगा आपका 11 टिक करें इसके लिए भी हमारे को मोनो क्लोरो प्रोडक्ट बताने तो मोनो क्लोरो प्रोडक्ट कैसे स्टार्ट करेंगे सबसे पहले CS2Cl CS3 then CS3 CL CS3 यह होगा उपा जाएगा या नीचे जाएगा क्योंकि फ्री रेडिकल बन चुका है CS3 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 क्या है यहाँ तक क्लियर है क्या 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 क उपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है. CS3, CS3, CL, CS3, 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 CL, तो दोस्तों यह हमारे पास टोटल एक, दो, तीन, चार, पाँच, और नीचे भी पाँच, दस है, अब दस से जादा तो नहीं होंगे, यह तो गारंटी है, कम हो सकते हैं, हाँ, देखते हैं, कम कैसे होंगे, चलो, सबसे पहले, कौन सा मैजो है, इन में से, चैक करो, क्या यह नहीं, कैसे भी देख लो, नहीं है, प्लैन आपको कहीं से भी नहीं कट रहा है, नहीं है, कहीं से सोच भी मत, इसमें भी, यहाँ, नहीं सोच सकते, यहाँ, नहीं सोच सकते, यहाँ, नहीं सोच सकते, पक्का, कोई भी मैजो नहीं है, नहीं है, नहीं है, CL बिल्कुल अलग जा रहा है कोई कोई मतलब दिखाई नहीं दे रहा है मुझे भी नहीं दिखाई दे रहा है आप को भी नहीं दिखाई देगा और नहीं है तो यहाँ कोई भी मेजोर नहीं है अच्छे से चेक कर लो तो इसका अंसर क्या जाएगा यस आप जब भी इसको गुमाएंगे, क्योंकि वहां लाने के लिए आपको इसको गुमाना पड़ेगा, गुमाते ही दोनों चीजे कहां पोच जाएगी आपके, पीछे की तरह, यानि इस तरह से, कैसे, यह पूरा गुमा लिया, तो यह CH3 तो पीछे की तरफ और यह भी पीछे क की तरफ है, मैं जो है नहीं, तो आप भूल जाओ कि यह एक आइडेंटिकल है, नहीं है, इसका अंसर दसी जाएगा, और कौन सा लग रहा है आपको, उससे मतलब नहीं है, मैं यह नहीं कह रहा, मैं आपकी बात से सहमय तू, कि यह एक दूसरे के GI नहीं है, नहीं है, लेकि यह से से तो यह रार होगे, यह रहए से तो यह साल होगे, यह सरे तो यह रहा हे और मैं recycling है, और मैं और आऑ तर्लागि जाएगा, यह लग law颧 अचर अपने मिर तो बहुत अच्छे से आये मिर ऄ गजालब ले तो बताईए, ग्यारा किसे इस के पास साथ से और यानि यह घुमा दिया अपने साथ से साथ को देखो बिल्कुल कट रहा है और च्छे च्छे को आपने किस से घुमाया दस बिल्कुल यह वहां जा रहा है मतलब इसको उपर ऐसे पकड़िये बस मॉलिकुल को यह से घुमाया है अब देखो तो यह जो सीयल है उपर के उपर प्लेन में घुमाया है यह समझ मारा तो इस तरह से रख रहा है तो जैसे यह घुमाया तो आपका यह सीयल यहां चला गया सिंपल तो है अपन ऐसे भी तो घुमा रहे है तो यह इससे कड़िया यस अब आगे छे और दस चार और नुँँ कि तो हमारे आई सो मर्स कितने दिख रहे हैं और तो कुछ भी नहीं कट रहा है तो हमारे आंसर आ रहा है सेविन कि लिए रहे हैं कि लिए रहे हैं कि लिए अगर बात करें जी आई तो आपका यह दूसरे के जी आई के लाएंगे जी आई के लिए क्या होता है पोजीशन सेम रहनी चाहिए आपके लिए तो यह सारे एक दूसरे के लिए जी आई बाकी तो इस्ट्रक्चर आइसोमर्स भी हो जाएंगे पर तो यहां पर जी आई कौन यह कोन होंगे यह दूसरे के गयह होंगे не जैयर्ये दूसरश के होंगे पर सबस्क्राइब हैं और जियाई एक दूश्य के जियाई होंगे तो जियाई पेर में बता सकते हैं रुख जाओ तीन पेर हैं आप ऐसे नहीं बता सकते कि इसके क्या कहेते हैं एक आपसमें। है ऐसा ही। ऐसा ही। एसा ही का मतलब structure isomer एक बाधिन पोजीशन पोजीशन आई तो यह पोजीशन इसको क्लोरीन की पोजीशन अलगे हैं यहां तो जब पोजीशन है तो आपना इसको ओी नी बोलेंगे एक दूस्य के ठीक है ओई यहाँ पर उप्टी का लेक्टि और इसमें डेख सकते हैं तो यहां पेडर में बता सकते हो यह इसके क्या है यह इसके क्या है यह इसके का है लेकिन टोटल आपको MCP, Monochloro Product, आपके पास कितने आ रहे हैं साथ?